Hello Friends, सो जैसे हमने लास्ट वीडियो में बात की थी Averaging के बारे में, आज हम बात करने वाले हैं Pyramiding के बारे में। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबको थैंक यू बोलना चाहूँगा हंड्रेड subscribers पूरे करने के लिए, और आप लोग अगर सपोर्ट करते रहेंगे तो मैं फिर आगे इसी तरह से वीडियोस बनाता रहूँगा। सो, बात करते हैं Pyramiding की। तो थोड़ा सा मैं आपको एक Averaging पे मैं एक बार हल्का सा रिकैप कर देता हूँ। Averaging में हमारे तीन रूल्स होते हैं कि हम अगर हमने कुछ बाय कर रहे हैं और डाउन हमारा अगर गिर गया है हमारा Stock, तो डाउन साइड में आप कभी भी Averaging नहीं करोगे। रूल नंबर टू, अगर आप एंट्री करना चाहते हो या Averaging करना चाहते हो, आपने देखा है कि बस ब्रेकआउट से पहले आपने प्री अटेम्प्ट कर लिया है, आप 50% एंट्री कीजिए, 50% अगर आपका Stock गिरता है तो आप उस टाइम पे क्या कर सकते हैं, स्टॉप लॉस के पास में नेक्स्ट 50% बाय कर सकते हैं, जिससे आपका risk नहीं बढ़ेगा। थर्ड, आपने कुछ बाय किया हुआ है और आपको लग रहा है कि एक ऐसे लेवल पे आ गया है जहां पे या तो आपका स्टॉप लॉस हिट होगा या फिर आपका स्टॉप लॉस हिट होने वाला है या फिर आपका वहाँ पे सपोर्ट ले रहा है, राइट। अगर आपको दिखता है वहाँ पे कुछ रिवर्स हो रहा है, यानी आपने आपको प्राइस एक्शन आता है, आपको सपोर्ट्स और इन सब की नॉलेज है, आप रीड कर पाते हो सब चार्ट को, तो आपने वहाँ देखा कि वहाँ पर मैं एक छोटा सा risk ले सकता हूँ, तो वहाँ पे आप कुछ क्वांटिटीज ऐड कर सकते हो। ये लेकिन ये रिस्की है, आपके पास ये एडिशनल risk इसमें ऐड हो जाएगा, तो आप अगर इसको स्किप करना चाहते हैं तो बिल्कुल स्किप कर सकते हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं Pyramiding में। तो Pyramiding क्या होता है, थोड़ा सा आपका सेफ साइड रहता है। लाइक Averaging में आपके पास risk है कि आप डाउन साइड में अगर और बाय कर रहे हो तो प्लस आप अपना कैपिटल भी डाल रहे हो, कैपिटल भी आपका अंगेज हो रहा है, प्लस में आपका लॉस बढ़ सकता है। और आप अगर इन केस आपने और भी बाय किया और फिर भी Stock आपका स्टॉप लॉस हिट कर जाता है, तो इसका मतलब ये है कि आपका risk तो उतने का उतना ही रहा और आपने जो ऐड किया, अपना टाइम भी लगाया, वेस्ट हुआ, वो वेस्ट हो गया। लेकिन Pyramiding में आपको एक benefit रहता है क्योंकि आप ऑलरेडी प्रॉफिट में रहते हो। इस टाइम पे आप ऑलरेडी प्रॉफिट में हो तो एक साइकोलॉजिकल लेवल जो आपका होता है, एक इमोशंस आपके नहीं आते कि हाँ मेरा लॉस हो जाएगा। आपको इसमें क्या करना होता है, फिर इमोशंस कहाँ आते हैं कि प्रॉफिट बुक कर लूँ मैं पूरा, या फिर मैं मेरा प्रॉफिट तो नहीं चला जाएगा। उसके बारे में भी हम बात करेंगे कि बुकिंग हम कैसे प्रॉफिट बुक करें और ट्रेलिंग स्टॉप लॉस, ये हमारा नेक्स्ट टॉपिक रहेगा, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस पे और प्रॉफिट बुकिंग मैं कैसे करता हूँ, अभी करंटली मैं कैसे कर रहा हूँ, जो मुझे benefit मिल रहा है। तो ये ओवरऑल ये तीनों कंसेप्ट जो एक Averaging का हो गया, Pyramiding हो गया और प्रॉफिट बुकिंग हो गया, ये तीनों एक ही चीज़ के पार्ट है। तो अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो तो आप कोशिश करना ये तीनों वीडियो एक साथ आप देख सको, आपको शायद ज़्यादा benefit होगा। बाकी आप ऑलरेडी आप कर रहे हो तो आप उसी सेट स्ट्रेटेजी को फॉलो कीजिए। मान लीजिए सबसे पहली चीज़ कि आप कहाँ पर Pyramiding कर रहे हैं, क्या आप इंट्राडे में काम कर रहे हो या एक छोटी स्विंग पे काम कर रहे हो या पोजिशनल आप पूरा एक स्विंग, आप पूरी पूरी एक रैली को राइड करना चाहते हो, तो वहाँ पे एक डिफरेंस आता है। मान लीजिए आप, मैं इसी एक स्विंग की बात करूँ तो देखने में तो काफ़ी एक सिंपल लग रहा है कि ये स्विंग हो गया, राइट। तो अब इस स्विंग में आप चाहोगे कि मैं और ऐड करता चला जाऊँ और आगे मैं ऐड करता चला जाऊँ, तो वो पॉसिबल नहीं है। लेकिन आप जस्ट एक एग्जांपल के लिए मान लीजिए ये स्विंग आप आई थी और इसको ही आप राइड करना चाहते थे कि यहाँ पर मैं अगर कंसोलिडेट भी हो रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं इस स्विंग को राइड करता चला जाऊंगा। तो डिफरेंस ये आता है कि आप क्या वो वीकली चार्ट पे आप ट्रेड ले रहे हैं, तो वीकली चार्ट के अकॉर्डिंग आप उसमें क्या करोगे, Averaging करोगे या Pyramiding करोगे। आप डेली चार्ट पे हो तो आप एक छोटे स्विंग में काम कर रहे हो डेली चार्ट में। अगर आप इंट्राडे में हो या फिर एक बहुत छोटे टाइम फ्रेम पे काम कर रहे हो तो आपने देखा कि हाँ मैं आवरली पे काम कर रहा हूँ तो मैं हर एक छोटे स्विंग पे Pyramiding कर सकता हूँ। तो आपका डिफरेंस ये आ जाएगा यहाँ पर कि आप किस टाइम फ्रेम पे काम करते हो और कितने किस लेवल पे काम करते हो, राइट। बात करते हैं जैसे आवरली में, तो आपको यहाँ दिख जाएगा कि मैंने एक, मैं इस लेवल पे भी एक स्विंग मतलब Pyramiding कर सकता हूँ। मैंने फिर देखा है कि यहाँ पे रिवर्सल हो रहा है, फिर Pyramiding कर ली, फिर रिवर्सल हो रहा है, फिर Pyramiding कर ली, और फिर वहाँ पर कहीं पे जैसे ही ये हिट होगा, एक एग्जांपल जैसे ही यहाँ पे हिट होगा तो आप निकल गए। तो वो उसमें क्या होता है, शॉर्ट टाइम फ्रेम के लिए आप Pyramiding कर रहे हो या लॉन्ग टाइम फ्रेम के लिए Pyramiding कर रहे हो। मैंने आपके लिए काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स निकाल के रखे हैं, तो आज आइए मैं बात करते हैं। सबसे पहले यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो Pyramiding का सबसे पहला रूल क्या है कि आपको ये डिसाइड करना है कि किस पॉइंट पे आपको पिरामिड करना है, किस पॉइंट पे आपको और क्वांटिटी ऐड करनी है और आपका वहां पर risk कितना होगा। मान लीजिए मैंने एक एंट्री की यहाँ पर 4300 पे, अब Stock चल रहा है, तो इस पॉइंट पे नहीं कि आपने यहाँ पे फिर और ऐड कर लिया, नहीं। आपको सबसे पहले तो ये देखना है कि आपकी इनिशियल बाय से ही आपका एक परसेंट अगर मूव हुआ है तो आप उसमें ही बाय ना कर लें, फिर आपने यहाँ पे बाय कर लिया, यहाँ बाय कर लिया, ऐसे नहीं होगा, ठीक है। आपको क्या देखना है, एक प्रॉपर लेवल, एक प्रॉपर risk के आप वहां पर क्या कर सकते हो, आप उस पर Pyramiding कर सकते हो। मैंने यहाँ पे 4300 पे बाय किया, ठीक है, मैंने यहाँ पे बाय कर लिया 4600 पे, मैंने यहाँ पे बाय कर लिया 4900 पे। मेरा जो लॉजिकल स्टॉप लॉस वो बनेगा, मेरा सपोज अगर मैं इधर लगाता हूँ, मेरा एक लॉजिकल स्टॉप लॉस अगर जो बनेगा तो वो तो यहाँ बनेगा, ठीक है। मैंने चलो ये ये मान लिया ये स्टॉप लॉस है, मैंने यहाँ भी बाय कर लिया, यहाँ भी बाय कर लिया, यहाँ भी बाय कर लिया, और मेरा स्टॉप लॉस है यही 4500 का। और अब मेरा जो बाय कर करके मेरा एवरेज ही हो गया 4600 का। अब जब मेरा स्टॉप लॉस हिट होगा तो मुझे पर शेयर हंड्रेड रुपीज़ का लॉस हो रहा है। तो क्या बेनिफिट हुआ मेरा Pyramiding करने का, जो कि मैंने ऑलरेडी 4300 पे जो बाय किया था, अब मैंने इतना अच्छा रैली भी मूव हो गया मेरे पास, फिर भी मैं लास्ट में लॉस में हूँ। तो फ़ायदा ही क्या हुआ वो Pyramiding का? पिरामिड तो मतलब ये है ना कि आप जितना मैक्सिमाइज अपनी पूरी रैली को कवर कर पाएँ, सबसे ज़्यादा प्रॉफिट आप उसमें निकाल पाएँ। तो अब हम यहाँ पे हम देखते हैं अगर ये इस पॉइंट पे कोई आपको सिग्नल नहीं मिला Pyramiding का, लेकिन यहाँ बात करते हैं यहाँ पे क्या है, अगर मैं इसको लाइन चार्ट पे चला जाऊँ और मैं यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करूँ, फर्स्ट पॉइंट, सेकंड पॉइंट, तो मुझे दिख रहा है एक रेसिस्टेंस ये ले रहा है, राइट। मैं फिर से कैंडल स्टिक पे चला जाता हूँ, मैंने देखा यहाँ पे एक रेसिस्टेंस ले रहा है और रेसिस्टेंस लेने के बाद इसने लास्ट में क्या बनाया, डोजी और एक बड़ी स्ट्रॉन्ग कैंडल बनाई। तो इस पॉइंट के बाद मैं नेक्स्ट बाय क्या करूंगा, इस कैंडल में या इन चारों कैंडल में से किसी एक में भी मैं बाय कर सकता था। एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन मुझे मिले, मैं किसी में भी अगर बाय करता तो मेरा नेक्स्ट रिस्क क्या हो जाता। सपोज मैंने यहाँ पर पांच क्वांटिटी ली है, अब यहाँ पर मैंने दो क्वांटिटी ली है, तो इससे क्या होगा, मेरा जो Averaging होगा वो कहीं आसपास इसके आ जाएगा, यानी फोर्टी फाइव हंड्रेड मेरा एक एवरेज प्राइस है। अब जिस दो क्वांटिटी में मैंने जो सपोज यहाँ पे बाय किया हाई पे, और मेरा जो स्टॉप लॉस है वो ये है फोर्टी सेवन हंड्रेड और फोर्टी नाइन हंड्रेड पे मैंने एंट्री की है। तो जो दो क्वांटिटी है उसमें मेरा टू हंड्रेड पर शेयर तो चला जाएगा, लेकिन बाकी जो यहाँ से यहाँ तक का मेरा जो गेन था वो तो मुझे पूरा मिलेगा यहाँ तक। और उस जो अभी रिसेंट मैंने एक और नई एज अ नई ट्रेड उसको ट्रीट करूंगा, उसमें मेरी दो सौ का मेरा स्टॉप लॉस हिट हो गया। तो इस तरह से क्या होता है, आपने गेन भी लिया लेकिन कुछ आपको लॉस करना पड़ेगा। रीजन क्यों, अगर वो स्टॉप लॉस हिट होता है क्योंकि आप पूरी रैली राइड करना चाहते हैं। तो इस तरह से हम क्या करते हैं, Pyramiding करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जब हमने Pyramiding की तो उसके बाद अब मेरा स्टॉप लॉस क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। अगर इसके नीचे जाता है तो मैं ऑटोमेटिक वहां से एग्जिट कर लेता हूं, तो जितना भी मेरा यहाँ से यहाँ तक का गेन है वो मुझे मिल जाएगा, राइट। अब ये ऊपर जा रहा है फिर से, तो अब मैं देखता हूँ कि क्या मैं स्टॉप लॉस अब यहीं रखूंगा। अब देख सकते हो आप इस पॉइंट पे तो आठ परसेंट की रैली आई है, टोटल मेरी ट्वेंटी परसेंट की रैली है, जिसमें से एक ही दिन में आठ परसेंट की रैली है। तो क्या मैं स्टॉप लॉस अगर यहाँ लूँ तो बिल्कुल ले सकता हूँ। अगर मैं यहाँ पे अपना नेक्स्ट स्टॉप लॉस यहाँ पे हिट यहाँ पे ही रखूंगा ऑब्वियसली अब, और उसके बाद अगर मैं यहाँ पर रखता हूँ तो मैं देखता हूँ कि अगर मेरा स्टॉप गिरता है तो कितना परसेंट मेरा जाता है, दस परसेंट जाता है। तो यहाँ पर मैं नहीं लूँगा, कोई Pyramiding नहीं करूँगा। क्यों? अगर बाई चांस इन केस मैंने यहाँ पे कोई भी नई क्वांटिटी बाय की और उसके बाद मेरा स्टॉप लॉस तो यही रहेगा, एक लॉजिकल स्टॉप लॉस, तो जो भी मैंने यहाँ बाय किया उसमें अगर मैं क्या पूरा पूरा दस परसेंट गंवाने के लिए रेडी हूँ, तो आप यहाँ पे ऐसे किसी इलॉजिकल लेवल पे बाय नहीं करोगे। तो छोटा सा मैं अब एग्जांपल्स आपको दिखा देता हूँ। चलते हैं हैप्पीएस्ट माइंड पे। आप देख सकते हैं इसने कितना अच्छा स्ट्रक्चर बनाया, ब्रेकआउट, कंसोलिडेशन, फिर ब्रेकआउट, फिर कंसोलिडेशन, फिर ब्रेकआउट, फिर कंसोलिडेशन, फिर ऊपर, ठीक है। तो इस तरह से आप इस Stock में आप बड़ा अच्छा Pyramiding कर सकते थे। आपने कहीं पे यहाँ बाय किया, फिर आप देख रहे हो चल रहा है, चल रहा है, चल रहा है। अब आपको पता है कि एक बेस बना लिया, आपका स्टॉप लॉस ये है, तो आप यहाँ पे नया कुछ बाय कर सकते हैं विद स्टॉप लॉस दिस। फिर चला, फिर चला, फिर चला, आपने देखा कि नेक्स्ट में फिर रिटेस्ट कर रहा है, या आप अगर ट्रेंड लाइन दोनों कुछ भी आप काम कर रहे हो, आपने देखा एक बेस बना रहा है, आपने छः सात कैंडल का एक बेस बनाया, आपको ये नोटिस कर लिया कि आपने वो ब्रेकआउट हो गया इस, इस कैंडल पे भी, इस पे भी, आपका स्टॉप लॉस नया ये हो गया। तो इस पॉइंट पे आप लोगे, अगर आपका by chance stop loss hit भी होता है तो ये चीज़ आपका यहाँ पर जो लॉस होगा सिर्फ इतना होगा, प्लस आपने जो यहाँ से क्वांटिटी ली है उसका गेन आपको मिल जाएगा।
फिर आपने और, और आगे चला ये, ठीक है, चलता रहा। फिर आपने यहाँ पे देखा कि फिर से एक अच्छी कैंडल बनी है, प्लस में एक बेस भी बनाया है, आपने फिर यहाँ पे नेक्स्ट बाय कर लिया। तो बेसिकली आप बाय कब करोगे, जब आपके स्टॉप लॉस के पास होगा या फिर एक फॉल में आएगा। आप भागते हुए ट्रेड में आप Pyramiding ना करो तो बेटर है, ये मेरा सजेशन है। आप, आपको जैसे ठीक लगता है आप उस तरह से ही कर सकते हैं। अगर आपको उसमें प्रॉफिट ज़्यादा हो रहा है तो आप वो डिसाइड कर सकते हैं। बाकी एक एग्जांपल मैं देता हूँ, सपोज ये दो कैंडल्स बनी है इतनी हाई, मैं और बाय कर लेता हूँ यहाँ पे, लेकिन अब मैं एग्जिट कहाँ करूँ, क्या मैं इस पॉइंट पे एग्जिट करूँ, इस पे करूँ, इस पे करूँ, क्योंकि मैं डेली चार्ट देख रहा हूँ। मैं अगर यहाँ पे 15 मिनट्स या आवरली देख रहा होता तो हो सकता है मुझे यहाँ पे कोई स्विंग मिल जाता, लेकिन अगर मैं यहाँ पे और बाय कर लेता हूँ और फिर मैं बैठा रहता हूँ यहाँ तक, तो फिर उसका फ़ायदा ही क्या हुआ मुझे, ठीक है। और क्योंकि मुझे तो नहीं पता ये अप जाएगा या डाउन जाएगा, तो मैं और बाय करके अपना रिस्क बढ़ा रहा हूँ। तो बेसिकली हमें क्या करना होता है, अपना रिस्क कंट्रोल करना है। चलते हैं टोरेंट फार्मा, एक एग्जांपल ले लेते हैं। तो सबसे पहली बाय आपने देखा यहाँ पर है, यहाँ पर रिटेस्ट हुआ है, ये काफ़ी मल्टी टच के बाद रिटेस्ट हुआ। तो सबसे पहली एंट्री मेरी यहाँ पर हुई। अब मैं इस कैंडल पे अगर बाय चांस इसको बाय कर लेता हूँ तो आप देख सकते हो स्टॉप लॉस तो एक लॉजिकल ये है। चलो मान लें अगर हम ये एक जोन बनाता और यहाँ पे भी एक स्टॉप लॉस लेते हैं, मैं यहाँ बाय करता हूँ, यहाँ बाय करता हूँ, इसके ऊपर भी जैसे इसने ब्रेकआउट भी दिया और मैं बाय कर लेता हूँ, तो क्या वो एक लॉजिकल बाय होगा, क्या वो एक लॉजिकल Pyramiding होगी? और वो वापस झट से यहाँ आ गया तो वो तो मेरा जीरो लॉस जीरो प्रॉफिट, मेरा तो कुछ आया ही नहीं मेरे पास। लेकिन यहाँ मैं देखता हूँ एक बेस बना लिया इस पॉइंट पे, इसी लेवल के आसपास कहीं पे थोड़ा सा अप डाउन में एक बेस बना रहा है। मैं इसकी किसी भी एक कैंडल में बाय करता हूँ तो एटलीस्ट मेरा जो वो प्रीवियस प्रॉफिट था वो लॉक हो गया यहाँ पर। तो प्रॉफिट आपने लॉक कर लिया है और नई क्वांटिटी जो ऐड करी है उसके लिए आपने Pyramiding कर लिया है इस पॉइंट पे, और ये आपका स्टॉप लॉस हो गया। फिर आप ये ऊपर चला गया। अब इसके बाद आप यहाँ पे क्या करते हैं, एग्जिट करते हैं या फिर अपना स्टॉप लॉस नया लगाते हैं, क्योंकि यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ है ना, आपने यहाँ पे नया स्टॉप लॉस लगाया, यहाँ पे आपका हिट हो गया। मान लीजिए आपने यहाँ पे भी और ऐड कर लिया होता तो यहाँ पर आपका स्टॉप लॉस हिट हुआ, आपकी जितनी भी यहाँ से यहाँ तक की क्वांटिटी थी उनका गेन आपको मिल गया। अब जिसमें आपका जो रिसेंट आपने जो बाय किया है उसमें आपका स्टॉप लॉस हिट हो गया। तो आपको हमेशा ये ध्यान रखना है कि आपने जितनी भी क्वांटिटी यहाँ पर ऐड की है उससे कम, यानी एटलीस्ट मिनिमम मतलब मैक्सिमम फिफ्टी परसेंट आप ऐड करें, फिर उसके बाद उस क्वांटिटी का फिफ्टी परसेंट ऐड करें। अगर आप दस बार ऐड कर रहे हैं, जस्ट एक एग्जांपल और ले लेते हैं, मैंने अभी रिसेंटली जो किया है इंडोको, तो इंडोको में मेरी सबसे पहले एंट्री हुई है इस पॉइंट पे। ये जो एक आप रेंज देख रहे हो, इस रेंज को ब्रेक करते हैं मैंने एंट्री कर ली थी यहाँ पे 289 पे। इसके बाद चलने दिया, इसको चलने दिया, ये नहीं कि अब यहाँ पे चला है फिर और बाय कर लिया और बाय कर लिया, इसके बाद नहीं किया मैंने बाय, चलने दिया, यहाँ यहाँ तक पहुंच गया, नहीं चला। उसके बाद देख रहा हूँ मैं कि रिटेस्ट कर रहा है, इस कैंडल पे मैंने और बाय किया है, चलने दिया, चलने दिया, चलने दिया।
उसके बाद आप देख रहे हो ये चल रहा है अराउंड 77 पे, मैं 377 के अराउंड या 380 पे मैंने फिर से और बाय किया। क्यों? एक रिटेस्ट कर रहा है, अगले दिन इतनी स्ट्रॉन्ग कैंडल इसमें फिर से बन रही है, तो इस तरह से चलने दिया। अब इस कैंडल पे मैंने कोई नया बाय नहीं किया है। अब इसमें मैं आपको पहले बता देता हूँ कि अब मैं नया बाय कैसे करूँगा। अगर ये यहाँ पर रिटेस्ट करता है और यहाँ से मूव करता है तो मैं क्या करूँगा, नया बाय करूँगा। और उसके बाद क्या होगा, अगर वो स्टॉप लॉस हिट होता है तो यहाँ से यहाँ तक का मेरा प्रॉफिट तो मेरा बुक हो गया, प्लस में जो मेरी रिसेंट क्वांटिटी ली थी, मैं सपोज मैंने यहाँ पे अगर 50 लिए, यहाँ पर 25 ली, यहाँ पे 10 लूंगा, तो 10 क्वांटिटी का जो भी स्टॉप लॉस होगा वो हिट होगा। तो इस तरह से आप Pyramiding करते करते चले जाओ। एक लॉजिकल आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए, लॉजिकल आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए, लॉजिकल आपका Pyramiding एक लेवल होना चाहिए जहाँ पर आप Pyramiding करोगे। एक एग्जांपल और लेते हैं, नेशनल एल्यूमिनियम। तो इसमें मेरी एंट्री है इस पॉइंट पे, आ, इस, इस वाली कैंडल में मेरी एंट्री है, ठीक है, राइट। मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे, यहाँ पर मेरी है इसमें एंट्री 71 के अराउंड, ठीक है। अब इसमें मैंने क्या किया, ये भी चला गया, ये भी चला गया, इतना अब ये ऑलमोस्ट सपोज 12% अगर ऊपर चला गया तो मैं अभी Pyramiding नहीं किया। लेकिन जब ये गिरा है और इसके पॉइंट में मैं देख रहा हूँ कि एक सपोर्ट के ऊपर रुका हुआ है, तो इस कैंडल पे मैंने और बाय कर लिया है। अब ये इधर जाए, इधर जाए, ऊपर जाए, नीचे जाए, मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे पता है कि यहाँ से यहाँ तक का मेरा गेन बुक हुआ है और उसके नीचे अगर जाएगा तो मैं एग्जिट कर जाऊँगा, ठीक है। श्री दिग्विजय आप देख सकते हो, यहाँ से मैं, मैं तो इसको काफ़ी टाइम से मतलब बाय करके, काफ़ी टाइम मैंने बुक भी कर लिया, 50% बुक किया, फिर ऐड कर लिया, इस तरह से मैं करता चला गया। अब इसमें आप देख सकते हो, तो सबसे पहले जब इसमें इसने इस ट्रेंड लाइन को टच किया तो मुझे दिख रहा है कि यहाँ पे अब ये चल रहा है आगे। मान लो मेरी एंट्री यहीं पे है, मैं इसमें चल रहा हूँ, चल रहा है, चल रहा है, फिर से मैंने यहाँ पे देखा ये टच कर रहा है। अब यहाँ ब्रेकआउट होने के बाद जब इसमें डाउन आएगा, इस पॉइंट, इस एरिया में आप फिर से बाय करोगे ताकि आपका स्टॉप लॉस यहाँ पे रह सके कुछ। फिर चलने दीजिए, फिर आपने जैसे देखा ये ब्रेकआउट हो गया, अब इसमें कुछ बाय नहीं करना, अब इसमें एक बेस बन गया है, इसने इसी कैंडल को आपने फिर चेक कर लिया। तो आपको ये नहीं कि हर जगह Pyramiding करनी है, आपको 100 Stock में से मुश्किल से 20 में आपको ऐसा चांस मिलेगा बार बार। आपने देखा इसको फिर से रेस्पेक्ट किया है, इसी के ऊपर चल रहा है, इसमें चल रहा है, आप इस पॉइंट के अंदर कहीं भी फिर ऐड करते हैं, आपका स्टॉप लॉस ये हो जाएगा। इस तरह से आपने स्टॉप लॉस लिया और आपने उसको राइड करते चले गए, ठीक है। मनोर्ग में आप देख सकते हैं, तो सबसे पहले हमारी एंट्री तो बहुत पहले हुई थी, यहाँ पर और भी ऐड किया था मैंने, शायद मेरा 505 का एक एवरेज आ गया था, और यहाँ से चलने दिया। सेकंड मैंने फिर से यहाँ पे ऐड किया, ये वाला मैंने पोस्ट भी किया था, फिर से एक अच्छा बेस बना रहा है और नीचे नहीं जा रहा है, यहाँ से दिख रहा है वो रिजेक्शन। तो इस पॉइंट पे आप क्या कर सकते हो, एक स्टॉप लॉस इसको मानकर और नई Pyramiding के लिए ऐड कर सकते हो, और यहाँ पे मैंने अभी ऐड किया हुआ है तो ये चल रहा है। आप देख सकते हो फिर से एक बेस टाइप बना रहा है इस पॉइंट से, अगर मैं देखूँ तो इसके नीचे नहीं जा रहा, तो मैं मान के चलूंगा कि ये इतनी बड़ी कैंडल आ गई है, अगर ये मेरे स्टॉप लॉस के नीचे चली जाती तो फिर तो कुछ बचता ही नहीं। और अब ये फिर से एक बेस बनाकर अगर ये इसको क्रॉस कर जाता है तो मैं फिर से क्या मान लूंगा, ये मेरा 750 एक फिर से स्टॉप लॉस बन जाएगा और मैं और Pyramiding कर सकता हूँ।
कैंप्स में मैंने थर्टीन हंड्रेड से आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे बाय करना शुरू किया था इसको, यहाँ पर मैंने कोई बाय नहीं किया। फिर मैंने देखा कितना अच्छा बेस बना लिया, देखो एक बेस बना लिया। तो इसमें से आप इस पॉइंट पर कहीं भी आप बाय कर सकते हो, आप लॉन्ग टर्म के लिए ले रहे हो चाहे कहीं भी, आपने देख लिया अच्छा बेस है, ये मेरा स्टॉप लॉस, ये जो लाइन होगी ये मेरा, ये मेरा स्टॉप लॉस, और यहाँ पे बाय कर सकते हो। सेकंड फिर से आप देखते हो एक रेक्टेंगल ट्रायंगल बनाया है, फिर ब्रेकआउट किया, तो यहाँ पर आपने फिर से और Pyramiding कर ली, चलने दीजिए। तो इस तरह से आपको अब एक चीज़ समझ आ गई होगी कि आपको ये नहीं कि भागते हुए में बाय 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 करते रहना है, नहीं, आपको एक मौका मिलेगा, एक टाइम मिलेगा, आपको देखना है कि मेरा जो नई क्वांटिटी का है <coughs> सॉरी, मैं जो नई क्वांटिटी बाय कर रहा हूँ उसके लिए मेरा रिस्क कितना कम हो सकता है। तो आप कोई ये सब स्टॉक्स में इसी तरह से Pyramiding करते चले गए। हर अभी रिसेंटली इसमें मैं करने वाला हूँ वो एक डिस्कस कर लेता हूँ। मान लीजिए मैंने इसमें यहाँ पे एंट्री कर ली है, आप देख रहे हैं एक बेस बना लिया है, ये मेरा स्टॉप लॉस है, रिसेंट स्टॉप लॉस। इसमें चलने दिया मैंने, कोई नया नया बाय नहीं किया। इसमें मुझे पता है कि नहीं, यहाँ पे मुझे एक रेजिस्टेंस है, तो रेजिस्टेंस जब है यहाँ पर तो ये मेरी ठीक है, यहाँ पे रेजिस्टेंस है नहीं वीकली, तो वीकली एक रेजिस्टेंस है मेरी। अभी ये गिरेगा, इसके ऊपर कहीं बेस बना लेता है, एक ऐसा अच्छा सा एक पाँच छः कैंडल का बेस बना लेगा, मुझे लगेगा कि हाँ यहाँ पर मेरा स्टॉप लॉस शिफ्ट हो सकता है। उसके बाद जब वो चलेगा तो मैं उसको स्टॉप लॉस मान के और नई क्वांटिटी ऐड कर लूँगा। आई आई होप आपको ये जो Pyramiding करने का तरीका है वो आपको समझ आया हो। प्लस आपको रिस्क आपको कंट्रोल करना है उस Pyramiding में, ये नहीं कि आपने यहाँ बाय कर लिया और उसके बाद फिर वो गिर रहा है तो आप कह रहे हो अब क्या करूँ, मैंने तो यहाँ पे यहाँ पे भी बीस क्वांटिटी ली थी, यहाँ बीस, मेरी एवरेज हो गई है कुछ थ्री फोर्टी फाइव, ये तो उसके पास आ गया, अब क्या करूँ निकल जाऊँ, तो वो आपके पास प्रेशर रहेगा, आप उसमें से एग्जिट कर ही दोगे, ठीक है। फॉर एग्जांपल अब ये है, इसमें देखो मदर कैंडल के अंदर ही चल रहा है। इस पॉइंट के पास अगर मुझे कुछ लगता है कि अच्छा, तो आप देख सकते हो फर्स्ट कैंडल इसी के अंदर चल रही है और यहाँ पर फिर से बेस बनाकर ये रिवर्स हो रहा होगा, तो मैं इसको क्या शिफ्ट कर पाऊंगा वहाँ पर एसएल के एज एसएल, वो उस कैंडल पे डिपेंड करेगा। अगर मैं शिफ्ट कर देता हूँ तो मेरा जो रिसेंट रिस्क होगा वो इतना होगा, प्लस मैं यहाँ से यहाँ तक का जितना भी मेरा गेन है वो मैं कवर कर लूँगा। तो इस तरह से मैं ट्रेलिंग करता हूँ, इसी तरह से मैं Pyramiding करता हूँ। तो कैसे प्रॉफिट और बुक करना और ये सब मैं अभी रिसेंटली कैसे करता आया हूँ, तो आप उसके ऊपर मैं एक छोटी सी वीडियो और बना दूंगा और आप देख सकते हो। इस तरह से मैंने आपको काफ़ी एग्जांपल्स दिखा दिए हैं, सेवन टू एट एग्जांपल्स दिखा दिए मैंने आपको। और ये इस तरह से आप Pyramiding करके और अपना मैक्सिमम गेन बुक कर सकते हो। सो गाइज, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है, और आपको अगर ये वीडियो पसंद आए तो आप शेयर कर सकते हैं और सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। और नेक्स्ट वीडियो मैं कोशिश करूँगा कि और अलग-अलग टॉपिक्स पे मैं फाइंड करूँगा और उन पे वीडियो बनाऊँगा। तो यहाँ पर मैं इस वीडियो को एंड करता हूँ। Thank you.